जिन्दगी कभी ऐसी सीख देवेगी सोचा कोनी था रगो इंसानों को समझने की सीख देखो न एक तरप महलों में रहने वाली बेबी जी है पीसों से ज़ादा रिष्टों को एहमेर देवे है और अपने ही मुहले में रहने वाली सुमित्रा उसे ना कोई लाज है ना लिहाज है अपने एहंकार में टूपे हुई है किसने सोचा था रगो कि इतनी सीधी साधी दिखने वाली सुमित्रा हमारी जिन्दगी को नरक बणा देवेगी फरेब की दिवार की नीव इतनी भी मजबूत नहीं होती मा कि कोई उसे तोड़ ना पाए अगर सुमित्रा ने इस घर को नरक बना दिया है तो उसे इसका सबक जरूर मिलेगा हमें उसे बताना होगा कि इस परिवार के लोग इतने कमजोर नहीं है कि उसके बुरे इरादों को बूरा होने दे वेकल राइट स्पीकिंग कर रहे हैं अब बीबी जी इस सुमित्रा बहुत शातिर है और हमने तो ट्राइंग भी किया था इस घर को वापिस लेने का लेकिन उसने हमें पकड़ लिया और हम हार गए कोई बात नहीं आया सिर्फ इस वएसे हम कोशिश करना नहीं छोड़ सकते हम सब साथ हैं कोशिश करेंगा अमें जब पूरा यकिन है कि आपना घर वापिस लेकर रहेंगे तो बात तो चोख ही कर रहा है रखो लेकिन हम करेंगे काई सही के लिए लड़ना धर्म है ऐसा तो भगवान कृष्ण ने गीता में भी कहा है मा अगर सुमित्रा हमारे साथ बुरा बरताव कर रही है तो हम उसे क्यूं सहें अगर उसे सीधा रास्ता दिखाने के लिए हमें तेड़े रास्तों पर भी चलना पड़े तो वो भी सही है मा और हमें पूरा यकीन है अगर हम सब साथ में लड़ेंगे ना तो जीत हमारी ही होगी आप सब हैं ना हमारे साथ ना नर्बाव भारत अर्ण्तानम् दर्मस्त अगर पानम् स्रिजाम्याः पनालार्मानां, स्रिजाव्या, तर्यार्माना, स्रिजाव्या, आपने दो वैली, क्या बात अब? हम यह सोचकर बहुत दुखोर है, रगू, कि यह सब, सिर्फ हमारी वज़े से हुआ है, अगर हम भी मारना पढ़ते, और हमारे इलाज के लिए तुम मुंबई ना जाते, तो सुमित्रा ऐसा कभी नहीं कर पाती, अब कैसी बाते कर रहे हैं? यह जो कुछ भी वह आसमे आपकी गलती है, बताईए, आपके हाथ में था यह सब, एक आप इतना मत सोचिए, और ऐसे भी जो भी वह अच्छा ही हुआ, सुमित्रा कास्ली चैरा सामने तो आया सबके, वैसे, मुझे आपकी बातों से मुझे बहुत हमत मिली, यह मुझे आपके, पिस AO छो के आपकी दो barnसी ही, आपके हाहाँ इतनी है,